Hi guys, welcome back to food way to guys कल संडे की हॉलीडे थी तो मुझे पता है आप सब लोगों ने अंट शंट इधर उधर का सब चटपटा मीठा खट्टा सब खा लिया होगा। तो गाइस अब हमें अपने रूटीन पर आना चाहिए और कुछ हेल्दी बनाना चाहिए। तो हमें नॉर्मल आलू गोभी कुछ ग्रीन एंड पत्तेदार सब्जियों को भी ट्राई करना चाहिए जिन्हें नॉर्मली हम नहीं खाते हैं। तो आज इसीलिए मैंने ये कैबेज एंड मटर की tasty and healthy recipe try की है। आप भी इसे बनाकर देखें एंड हमें कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि ये टेस्टी थी या नहीं। सबसे बड़ी बात, ये बनाने में आसान भी है और इसमें टाइम भी बहुत कम लगेगा। तो आइए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम लेंगे एक कैबेज जो 500 से 600 ग्राम ली है मैंने एंड हरी मटर जो कि मैंने एक कटोरी लिए हैं भरकर। इसके अलावा हम लेंगे एक अनियन बिग साइज़ का एंड साथ में एक टमाटर एंड लहसुन की पाँच छः कलियाँ एंड एक इंच अदरक का टुकड़ा एंड साथ में हरी मिर्ची तो आप लेंगे ही एंड धनिया पत्ती। तो आइए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने ये एक कैबेज ली है और इसको देखिए, सबसे पहले इसके बाहर के पड़े पत्ते जो ख़राब होते हैं वो हम निकाल देंगे और ये बीच का जो ये पार्ट है हार्ड वाला, इसे सबसे पहले ही निकाल देंगे एंड इसे काटना सबसे पहले सीखना ज़रूरी है। इस तरह से हम सबसे पहले बंद गोभी को बीच से काट लेंगे एंड देखिए ये साफ़ है। एंड इसके बाद इसको साइड से धीरे धीरे इस तरह से स्मॉल पीसेस में काटेंगे। आप चाहें तो पूरा इसके लंबे लंबे भी फ्लेक्स काट सकते हैं, लेकिन मैं इसके स्मॉल पीसेस ही ले रही हूँ। इस तरह से पहले इसे बड़े पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे एंड चेक कर लेंगे कि गोभी साफ़ हो बिल्कुल। एंड उसके बाद हम इसे इस तरह से काटेंगे, इस तरह से डिवाइड करके पार्ट्स में काट लेंगे। इससे इजीली ये कट जाती है और कुछ इसमें दिक्कत हो, ख़राबी हो तो हमें पता भी चल जाएगा। ये देखिए, हमें इसे एक बार धो चुके हैं और एक बार हम इसे काटने के बाद भी धोएंगे। इस तरह से बारीक बिल्कुल इसे काट लेंगे। आप चाहें तो थोड़े इसके पीसेस लंबे भी रख सकते हैं, लेकिन बारीक करने से ये मटर के साथ अच्छे और टेस्टी लगेंगे, इसलिए मैंने इन्हें इस तरह से चॉप कर रही हूँ इन्हें। ये देखिए, ये बंद गोभी हमने काट ली है। अब हम अनियन को काटेंगे बिल्कुल स्मॉल पीसेस में, इसको भी चॉप कर लेंगे इस तरह से। एक टमाटर, लहसुन की हमने ये दस कली ली है, अदरक ली है और हरी मिर्ची, इसको एक साथ हम इस तरह से पीस लेंगे और टमाटर को भी छोटे छोटे पीसेस में चॉपिंग कर लेंगे।
ये देखिए, अब ये गुनगुना पानी हमने लिया है और उसमें नमक डालकर ये कटी हुई कैबेज को हम इसमें डाल देंगे, ताकि अगर इसमें कोई वॉर्म वगैरह हो तो वो ना रहे और ये अच्छे से क्लीन हो जाए। क्योंकि बंद गोभी के बारे में लोग तरह तरह की बातें करते हैं कि इसमें कीड़ा होता है, तो इसीलिए इसे थोड़ी देर भिगो देंगे, बस पाँच मिनट काफ़ी है और उसके बाद इसे निकाल लेंगे। अब ये पैन में हम थोड़ा सा ऑयल ले रहे हैं और इसमें ये देखिए, सबसे पहले हरी मटर को इसमें हम इस तरह से शैलो फ्राई कर लेंगे। थोड़ा मतलब सोते करना कहते हैं इसको, सोते कर लेंगे बस दो तीन मिनट के लिए। इस अब जो ये हमारी गोभी है इसे भी इसी तरह से हम हल्के ऑयल में इसको दो मिनट के लिए कर लेंगे। ऐसा करने से जो बंद गोभी है इसमें स्मेल सी जो आती है वो नहीं आएगी और आप देखेंगे कि इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा हो गया है। क्योंकि कई लोग कैबेज खा नहीं पाते हैं, उसे इसकी जो सब्ज़ी में उन्हें एक स्मेल सी आती है तो वो सब आपको नहीं आएगी। दो मिनट में ही आप देखेंगे इसके जो ये पत्ते हैं बिल्कुल बैठ जाएंगे। ये देखिए, बस हमें इतना ही दो मिनट में इसका कलर चेंज करना है, ज़्यादा इसको ना करें। और आप देखेंगे हरी मटर एंड इसका कलर भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हो गया है, क्योंकि जो सब्ज़ी हमें खाने में अट्रैक्टिव नहीं लगती हम उसे खा भी नहीं सकते अच्छे से। सबसे पहले ये ऑयल लिया है एक बड़ा चम्मच, उसमें एक चम्मच ज़ीरा एंड ये मैंने एक चम्मच छोटी चम्मच इसमें राई डाली है, दो हरी मिर्ची और तेज़ पत्ता। ये सब डालने के बाद ये देखिए इसमें हरी प्याज, सॉरी जो प्याज था यानी अनियन हमने डाल लिया है। अनियन को हम काला होने नहीं होने देंगे, बस ये हल्का ट्रांसलूसेंट हो जाए, बस इतना ही काफ़ी है। उससे इसके जो विटामिन्स वगैरह भी कम नहीं होते। ये देखिए हल्का हल्का इसमें गोल्डन कलर आ गया है। अब हम इसमें अदरक लहसुन एंड मिर्ची का जो हमने पेस्ट बनाया है उसे इसमें मिला देंगे, जो कि हमने बिल्कुल दरदरा ही पीसा था। बस इसे इसमें मिला देंगे। एंड देखिए ये एक मिनट के बाद हम इसमें ये टमाटर ये चॉप किए हुए इसमें मिला रहे हैं। अब ये टमाटर भूनने के बाद टमाटर को थोड़ा अच्छे से भून लें।
हमने अब जो हमारी फ्लेम है वो मीडियम ही रखी हुई है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। ये रेड चिली पाउडर, ये टर्मरिक एंड ये और ये धनिया पाउडर दो चम्मच हमने डाला है इसमें। हल्दी को बहुत ज़्यादा ना डालें, उससे कलर ज़्यादा अच्छा नहीं रहता, तो वो थोड़ी डालें, छोटी आधी चम्मच काफ़ी रहेगी इसमें। एंड नमक तो आप स्वादानुसार डाल सकते हैं। और ये देखिए हम जो ये हमारी कैबेज थी एंड हरी मटर वो इसमें मिला देंगे और इसे फिर से अब दो मिनट के लिए इस तरह से मीडियम टू हाई करके फ्लेम को ये चलाएंगे। मेरा पैन जो था छोटा है तो मैं धीरे धीरे इसमें मिला रही हूँ, आप एक साथ भी डाल सकते हैं। ये देखिए अब बिल्कुल हाई फ्लेम है मेरी और उस पर ही मैं चला रही हूँ इसे। लेकिन आप देख सकते हैं इसका कलर कैसा है। हमारी जो ये सूखी सब्ज़ी है इसका कलर कितना अट्रैक्टिव दिख रहा है। तो हल्दी ज़्यादा डालने से क्या होता है, जो हमारी सब्ज़ी होती है उसका कलर काला सा दिखने लगता है, ब्राउन ज़्यादा, तो वो अच्छा नहीं लगता। कोई भी वेजिटेबल हो उसका मेन कलर ज़्यादा ख़राब नहीं होना चाहिए, ताकि वो दिखने में भी सुंदर लगे और खाने में भी टेस्टी, यानी कि वो जलनी नहीं चाहिए। ये देखिए हमें पकाते हुए ये छः मिनट हो चुके हैं और हम इसको ढककर भी पका रहे हैं। लेकिन ढकते वक्त एक बात आप हमेशा याद रखिए, कभी जब आप सब्ज़ी को ढकते हैं तो उस वक्त फ्लेम जो है स्लो कर दें, क्योंकि अगर आप वो मीडियम या हाई ज़्यादा रखेंगे तो वो नीचे से जल सकती है। इसीलिए उसे स्लो करके ही ढकें एंड तीन मिनट के बाद चेक, दो तीन मिनट में चेक करते रहें। हम फिर से इसे ढक रहे हैं और आप देख सकते हैं ये नीचे लग भी नहीं रही पैन में, और अभी तक हमने इसे पानी भी यूज़ नहीं किया, क्योंकि जो बंद गोभी है उसमें अपना बहुत सा पानी होता है। काफ़ी हद तक उसमें पानी होने से हमें पानी डालने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ी और ये ज़्यादा टेस्टी भी बनेगी। अगर हम इसमें पानी डाल देंगे तो इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा नहीं आएगा। ये देखिए मटर बिल्कुल गले हुए हैं। ये सब्ज़ी जो है बिल्कुल रेडी होने वाली है एक मिनट में। तो अब हम इसमें ये कटी हुई मिर्ची मिला देंगे। अगर आप मिर्चा तीखा खाते हैं तो डाल लें और नहीं तो आप स्किप कर दें।
आप देख सकते हैं इस वेजिटेबल का कलर कितना अच्छा आया है। यकीन मानिए खाने में भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा है, लेकिन जब तक आप इसे बनाएंगे नहीं आपको ये पता नहीं चलेगा, क्योंकि मैं आपको टेस्ट तो करवा नहीं सकती। अभी ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं आई कि आप इसे स्मेल कर सकें एंड टेस्ट कर सकें। वो तो जब आप बनाएंगे आपका तभी पता चलेगा। लेकिन हमें अपनी डाइट में इन ग्रीन वेजिटेबल्स को शामिल करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर हम इन्हें स्किप ही कर देते हैं और नहीं बनाते हैं। लेकिन इनमें अपने खुद के बहुत से विटामिन्स होते हैं। और ये देखिए, ये हमारी हरी मटर एंड कैबेज की सब्ज़ी रेडी है और इसे बनाने में हमें टोटल पंद्रह मिनट का समय लगा है। एंड आप भी इसे बनाकर देखें एंड हमें अपनी फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। एंड आगे आपके इस चैनल पर हम चॉकलेट्स की रेसिपी आएंगी, अगर आप वो देखना चाहते हैं तो हमें सब्सक्राइब कर लें। तो अब टाइम है टिप्स एंड ट्रिक्स का। तो इस, इस कैबेज एंड मटर की सब्ज़ी को बनाने के लिए कैबेज एंड मटर का अनुपात आप बराबर के करीब रखें, क्योंकि जो मटर है ताकि ये कैबेज जो टेस्टी बन सके। एंड कैबेज को बनाने से पहले उसे हल्के गुनगुने पानी में, नमक वाले पानी में भिगो कर रख दें बस फाइव मिनट्स के लिए। एंड उसको छोटे पीसेस में काटें ताकि मटर के साथ वो खाने में अच्छी लगे और उनका अनुपात इक्वल रहे। कैबेज की इस सब्ज़ी को आप ओवर कुकड ना करें, क्योंकि कैबेज बहुत कम टाइम में हमें बनानी चाहिए। ज़्यादा टाइम अगर हम इसे बनाने में लगाते हैं तो कैबेज का टेस्ट बिगड़ जाता है। तो ये थोड़ी हल्की हल्की ही हमें कुक करनी चाहिए। और एक कैबेज जो है उसे सात आठ से मिनट से ज़्यादा हमें नहीं पकाना चाहिए, ये जल्दी बन जाती है। एंड हमारी जो अनियन है उन्हें बिल्कुल ब्राउन ना करें, हल्के ट्रांसलूसेंट होने पर ही उनमें बाकी का सामान डालें। एंड सूखे मसाले डालते वक्त एक बात ध्यान रखें कि वो जले नहीं, और आप उन्हें पानी में डालकर भी दो तीन चम्मच पानी में भी मिलाकर सूखे मसाले को सब्ज़ी में डाल सकते हैं। एंड इस सब्ज़ी को ढकते समय जो फ्लेम है उसे स्लो कर दें, और नॉर्मली तो आप मीडियम टू हाई रख सकते हैं, लेकिन इसमें पानी का ज़्यादा यूज़ ना करें, क्योंकि बंद गोभी में पानी डालने से उसका टेस्ट बिगड़ सा जाता है। तो आप भी इसे ट्राई करके देखें और हमें फीडबैक देना बिल्कुल से भी ना भूलिएगा। एंड कमेंट बॉक्स में हमें बताएं नेक्स्ट रेसिपी के लिए सजेशन। तो फिर से मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।